हाई दोस्तों आज हमने आप सबके साथ सेयर करिए सेवबाजी की रेश्पी वह भी दूद वाली यह सीखिए हमें एक डाबा मालिक से और इसका है न सारा सिक्रेट में आपको बताऊंगा पर वीडियो आपको पूरी देखनी पड़ाईगी क्योंकि मैं बताऊंगा बीच-ब परा दनिया लेना है कटे उटो मैटर के पीस्हें लेने हैं और कटे हमें प्यालव फीराब्न हमें कर दो है ठोड़ी से देडर र्लेनी हैं और maneamin साले सूका दनिया फेड़ाई और अलदी और लेना हमें त Samara हो गलिए आप एसने 2, अबुच्छ स आपकी नहीं प morte निना ठोड़ा सा थे सबसे पहले क्या करेंगे हम करेंगे सबसे पहले एक त्यार क्योंकि यह होते नह急 ini है चोड़ा करके र barrьте है तो एक त्यार करके रहते तो इसके पहले पहले जीरा राई उसके बाद थोड़ा सा हींग पावडर और फिर आम इसमें डालनी है कटे हुए प्याज और हरीमिच और इसे जब तक कि सुनेरा हो ना जाए ना तब तक हम इसे चलाते रहना है कि लोजी हो गया यह सुने रहा आप देख सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे टोमाटर के कटे हुए पीसे इसे हमें चलाते रहना है जब तक की टोमाटर अपना पानी ना चूड़ते हैं कि अब इसमें डालेंगे मसाले सबसे पहलेंगे लाल मिच पाउडर डेड़ चमच गरम मसाला एक चमच और इसमें डालेंगे हल्दी एक बटा तीन चमच और डालेंगे इसमें सूखा दनिया पिसा हुआ डेड़ चमच और इसमें डालेंगे हम डेड़ चमच नमक दियान रखिए गापको नमक आपके स्वादनसार डालना है और लालमी जापको स्वादनसार डालना है उसके बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि थोड़ा गड़ा चोक तेयार हो ठरिभाएश के से कन शाठी को मैं थोड़े देर हम इसे अच्छी तरह से चलाएंगे और मसाले को पकने देंगे कि हमारा त्म कुest तेया देब दूर हमने टेकी पहुतों हुए देर वसमें के कड़ाइब उसके बाद रिखें पृटने जदालतों यह त्मकष बाने कहीं हैे त्मकुर्ण कि जब टे ज passado कि नहीं है अमने डाल दिए एक गिलास लूद कैसे पारि part और इसे हाई फिलिम पर हमने चलने दिया जब यह अच्छी तरह से उबल जाए ना उसके बाद इसमें हमने थोड़ी सी अल्दी डालनी है अल्दीश में डाली है थोड़ा सा कलर लाने के लिए कलर चोक से भी आ जाता पर जैसा डाबा मालिक ने बताया हमें तो ऐसा ही करना है वाई उसके बाद हमने से वाजी डाली इसके अंदर दो कटोरी आप ज्यादा भी डाल सकती हैं जिए अगर आपको थोड़ी ज्यादा गा वह कैमरे गंदर नहीं आपाई हम रिकोड़ करना भूल गयते हैं उसके बाद हमने इसे अच्छी तरह से उबाल लिया है अब आप देख सकते हैं बढ़िया पकाई होगी हमारी से होगी अब इसमें हम वह चोक डालेंगे जो हमने पहले तेयार किया था अब हम इसे अच्छी तरह से मेक्स करेंगे और थोड़ी देर फिर से पकने के लिए इसे हम छोड़ देंगे याद रखना आपको आपको इसे हाई फिलिम पर पकाना है जब यह अच्छी तरह से पक जाए ना तो हमें क्या करना है गैस फिलिम को कर देना है लोजी तयार हो गई हमारी सेवबाजी दूद वाली जैसे कि डाबे में बनाते हैं और इसको गार्णिस कर दिया हमने हरे दनिया से सची बताओं तो यह पहली बार खाए ना मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी तभी मैंने सोच लिया था कि मैं इसे अपने वीवर्स के साथ सेयर करूंगा आप सब को मरें की वीडियो कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक